हेलो एवरीवन, सो आज जो है हम लोग सीखने वाले हैं ISO, मतलब आपके एक्सपोजर ट्रायंगल का ये तीसरा पैरामीटर है। जिन जिन को पता नहीं है कि मैं क्या बोल रही हूँ, मैं आपको अभी बोल देती हूँ कि हम जो है यहाँ पे एक सीरीज़ चला रहे हैं YouTube के ऊपर, जिसका ये जो है काफ़ी ही अच्छा खासा एपिसोड है और बहुत ही इम्पॉर्टेंट एपिसोड है। इसके पहले हम लोग ने एपर्चर शटर के बारे में तो सीखा ही था, जो एक्सपोजर ट्रायंगल के पहले दो पैरामीटर्स है, और जो तीसरा पैरामीटर है वो है ISO। आज जो है हम लोग डायरेक्टली ISO के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले थोड़ा सा समझा दूं कि ये फंक्शन कैसे करता है। देखिए, आप जो है जब भी Photography करते हो, कैमरा पॉइंट ए पे, पॉइंट बी पे आपका सब्जेक्ट, लाइट जो है, सन जो है सब्जेक्ट के ऊपर रिफ्लेक्ट होती है, जो लेंस है उसके थ्रू 18% लाइट सब्जेक्ट के ऊपर से रिफ्लेक्ट होके लेंस के थ्रू जो है लाइट अंदर आती है। कितनी लाइट अंदर आएगी वो लेंस के अंदर एपर्चर होता है, वो डिसाइड करता है कि वो सर्कुलर ओपनिंग बड़ी होगी मतलब ज़्यादा लाइट अंदर आएगी, अगर वो कम होगी, छोटी होगी तो वो कम लाइट अंदर आएगी। अच्छा, लाइट अंदर तो आ गई, पर कितने समय के लिए लाइट अंदर आएगी वो आपका शटर स्पीड डिसाइड करता है, जो कैमरा के अंदर रहता है। कैमरा के अंदर शटर स्पीड जो है जब ऊपर जाता है और जब नीचे आता है, उसकी जो स्पीड है वो कितना समय लेगी उसके ऊपर निर्धारित है कि कितनी लाइट आपके सेंसर के ऊपर हिट करेगी। कैमरा के अंदर होता है सेंसर। सेंसर सेंसर वो जगह है जहां पे आपकी इमेज, वीडियो की, फोटो की, जो भी, वो फॉर्म होती है। आपका जो सेंसर है उसका साइज, मतलब कितना जो वो रिकॉर्डिंग यूनिट रहता है वहाँ पे देखो एलसीडी स्क्रीन अलग रहता है, जो स्क्रीन में आप देखते हो वो चीज़ अलग है, पर उसके अंदर कैमरा के अंदर एक चिप रहती है। वो जो चिप है, वो जो यूनिट है, उसको हम लोग सेंसर कहते हैं, जहाँ पे जो भी लाइट अंदर आई है वो आपके उस सेंसर के अंदर रिकॉर्ड होती है। वो लाइट नहीं है, वो डिटेल्स है जो आप शूट कर रहे हो ना उसका। लाइट सब्जेक्ट के ऊपर हिट हुई, हिट होने के बाद जो वो लेंस के थ्रू अंदर आती है तो वो जो लाइट है वो वो सब्जेक्ट को देखने की क्षमता है और वो उसकी डिटेल्स है जो आपके सेंसर के ऊपर हिट करती है और एक इमेज जो है फॉर्म होता है। अब जब ये इमेज फॉर्म हो रहा है, कहाँ हो रहा है? सेंसर के अंदर हो रहा है। चलो पहले ये समझते हैं कि ये सेंसर बनता कैसे है, क्योंकि बहुत ज़रूरी है। ये सेंसर के ऊपर ही है कि आपका क्वालिटी कैमरा का कैसा है, कैसा आपका फोटो या वीडियो दिखेगा, कितना शार्पनेस होगा, क्या होगा, ये सब कुछ इसके अंदर ही तो है, वो यूनिट के ऊपर ही तो है। अच्छा, ये सेंसर के अंदर जो है होते हैं पिक्सल्स।
एक एक पिक्चर एलिमेंट्स होते हैं। पिक्चर एलिमेंट्स मतलब पी आई का पी, एक्स ई एल का एक्स ई एल और पिक्सल बनता है, पिक्चर एलिमेंट। एक एक पिक्चर एलिमेंट से ये सेंसर बनता है। अच्छा, अगर आप जो है वन मेगापिक्सल पकड़े तो वन मेगापिक्सल के अंदर दस लाख पिक्सल्स होते हैं। सो, ऐसे ही अगर मैं Canon R six Mark two की बात करूं, मेरे पास अभी वो कैमरा है, आप चाहे वो कैमरा की बात करें, पर अगर आप स्पेसिफिकेशंस में वहाँ पे जाते हो तो वहाँ पे लिखा हुआ रहता है 24.2 मेगापिक्सल। सो ये जो 24.2 मेगापिक्सल है उसमें जो है आपको, आप गिन लीजिए 24.2 मेगापिक्सल्स इंटू 10 लाख, तो उतने सारे पिक्सल्स का ये जो है सेंसर बना हुआ है। अच्छा, जितना मेगापिक्सल ज़्यादा रहेगा उतना तो आप यही कहोगे कि हाँ जितना मेगापिक्सल ज़्यादा उतना क्वालिटी ज़्यादा, क्योंकि उतने पिक्चर एलिमेंट्स बढ़ गए। और अगर मेगापिक्सल कम है तो फिर उसकी क्वालिटी कम हो जाएगी, है ना? नहीं, इसका भी एक पूरा का पूरा टॉपिक है, ये भी एक सोचने वाली चीज़ है, ऐसा नहीं होता है, जो हम लोग आगे कवर करेंगे, पर अभी के लिए कॉन्सेप्ट तो समझ जाओ। तो ये जो सेंसर है वो मेगापिक्सल से बना हुआ रहता है। अभी जो है जब लाइट इस सेंसर के ऊपर हिट करती है तब जो है ये एक एक पिक्सल के अंदर लाइट पहुंचती है, ये रिफ्लेक्टेड लाइट पहुंचती है और इसके वजह से जो है आपका जो ये सेंसर है उस लाइट को लेके सेंसिटिव होता है। कितनी लाइट जो है मैं अपने सेंसर के ऊपर जो है सेंसिटिव होने दूं, उसको हम लोग बोलते हैं इमेज सेंसिटिविटी, सेंसर की सेंसिटिविटी। अच्छा, कम से कम सेंसिटिविटी के ऊपर सेंसर ISO 100 पे होता है। इमेज सेंसिटिविटी ISO इसलिए कहा जाता है क्योंकि ISO एक डिनोमिनेशन है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन ISO का फुल फॉर्म है। मतलब क्या हो रहा था पहले के ज़माने में आसा, डीन ऐसे सारे नाम थे कि अलग-अलग मतलब नाम दिए थे, रोल के जो ज़माना था ना तब। फिर उन्होंने सोचा कि अलग-अलग रोल्स को नहीं कहते हैं, हम सिर्फ एक नाम देते हैं जिसको हम लोग कहेंगे ISO international standard, that's it. अभी वो रोल से यहाँ तक आ चुका है, वो वही नाम लोग यूज़ कर रहे हैं। सो ISO, ठीक है। अभी ISO में अगर वो ISO 100 पे रहेगा मतलब आपका जो सेंसर है वो बहुत ही अभी कम सेंसिटिव है, जितना लाइट आएगा उतना मैं लूँगा।
और ऐसे जो है मैं इमेज या वीडियो फॉर्म करूँगा, बराबर। अभी क्या हो रहा है कि जैसे ही आप ISO 100 का 200 कर देते हो, तब क्या होता है कि अब ये जो सेंसर है वो पहले से दुगना सेंसिटिव हो चुका है। पहले से दुगना उसी लाइट के लिए, जो पहले जितनी लाइट थी उसी लाइट के लिए ज़्यादा सेंसिटिव हो गया, और जिसके वजह से अब जो है आप एक गुना ज़्यादा डबल जो है आपका जो शॉट है वो ब्राइट देखोगे, ओवर एक्सपोज्ड देखोगे। अच्छा, मैं चाहती हूँ कि फ़ोटो जो है और ब्राइट हो जाए, तो मेरा जो सेंसर है उसको मैं ISO को बोलूँगी ISO 200 नहीं ISO 400 पे जाते हैं। जैसे ही मैं ISO 400 पे जाती हूँ ये इमेज सेंसिटिविटी और बढ़ जाती है, और अब जो ये है इससे मतलब 100 से डबल का डबल जो है सेंसिटिव हो गया। ऐसे करके आप ISO 100, 200, 400, 800, 1600, 3200, 6400 अगर ये सारे एक साथ देखोगे तो आपको दिखेगा कि सेम सिचुएशन पर जो है आपका जो फोटो है वो ब्राइट होता गया, और वो इसीलिए ब्राइट हुआ, आपने कोई शटर स्पीड और कोई एपर्चर हिलाया नहीं है, आपने वही सेटिंग रखे हैं, पर आपका जो सेंसर है वो ज़्यादा लाइट को ऑब्जर्व कर रहा था, ज़्यादा उसको खींच रहा था, क्योंकि वो आपका सेंसर ज़्यादा सेंसिटिव हो गया। हर एक पिक्सल जो सेंसर के अंदर है वो ज़्यादा सेंसिटिव होने के वजह से जो है आपका सेंसर ज़्यादा लाइट को एब्जॉर्ब कर रहा है और आपका शॉट ब्राइट होता जा रहा है। ओके, अभी जो है, अभी जो है जब आप ऐसा ही कहोगे कि यार ठीक है अगर ज़्यादा लाइट होगी तो मैं जो है ISO कम रखूँगा और अगर लाइट कम होगी तो मैं ISO ज़्यादा कर दूँगा। सही है, ये सबसे पहला पैरामीटर है। मतलब जो मैंने एक्सपोजर ट्रायंगल में तीनों चीज़ें सिखाई है, ये तीनों चीज़ें एपर्चर, शटर स्पीड, ISO, ये तीनों चीज़ों के सबसे पहला जो है वो है light. Light is the most powerful thing. वही ऑब्जर्व कर सकते हो, वही लाइट रिफ्लेक्ट होके कैमरा के तरफ आती है और वही आपके कैमरा के अंदर रिकॉर्ड होती है। और ये जो रिकॉर्डेंस आ रहा है उसका सबसे पहला पैरामीटर जो कैमरा सेटिंग्स में है वो ISO, aperture और शटर ही रहेगा। अच्छा, ये तीनों जो चीज़ें हैं वो सिर्फ लाइट का काम नहीं करती है, वो और भी बहुत सारी चीज़ों का काम करती है, और इसीलिए हमको ये तीनों को बैलेंस करके जो है एक राइट एक्सपोजर वाला फ़ोटो लेना पड़ेगा। क्योंकि आप तो ऐसा ही कहोगे कि एपर्चर से भी वही होता है, शटर से भी वही होता है, ISO भी से भी ब्राइटनेस डार्कनेस होता है, तो फिर कौन सा करे।
अभी इसको सीखने के लिए हम आगे वाले सेशन में जाएंगे और जब जो है हम इसको और ज़्यादा गहराई से सीखेंगे कि भाई कौन सी चीज़ किस लिए यूज़ होती है। सो, अब जो है हम लोग अगले थर्सडे को मिलेंगे, गुरुवार शाम छः बजे। प्लीज़ YouTube पे जोड़िएगा और जोड़ने के लिए अगर याद ना रहे ना हम, तो फिर हमारा जो ये बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर करिए, क्योंकि ये सीरीज़ अभी शुरू हुई है, बहुत लंबी चलने वाली है। एंड एंड जो है इस वीडियो को लाइक करें, क्योंकि ऑफ कोर्स हमें भी एक एंकरेजमेंट चाहिए होती है कि लोगों को अच्छा खासा पसंद तो आ रहा है, जो काम कर रहे हैं वो अच्छा जा तो रहा है, ठीक है। एंड ऑफ कोर्स इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो कीजिए, क्योंकि हम इंस्टाग्राम पे बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स ऐसे लिख के आते हैं। Thank you so much everyone, see you next Thursday.